जय माता दी दोस्तों, आज हम आपको शीतला mata ki kahani सुनाने जा रहे हैं कि शीतला mata कौन थी और शीतला mata का पूजन व्रत करने से मनुष्य को सभी दुखों से छुटकारा मिलता है। तो फ्रेंड्स, आप हमारी वीडियो पर बने रहें। देवी शीतला की पूजा चैत महीने के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को होती है। अष्टमी के दिन शीतला माँ की पूजा अर्चना की जाती है। पूजा के बाद बासी ठंडा खाना ही माता जी को भोग लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि sheetla mata कौन है। शीतला सप्तमी अष्टमी हिंदुओं का महत्वपूर्ण पर्व है, जिसमें sheetla mata का व्रत और पूजन किया जाता है। शीतला अष्टमी का पर्व होली के संपन्न होने के बाद मनाया जाता है। इस दिन माता जी को बासी ठंडा खाना ही भोग में अर्पित किया जाता है, जिसे बसौड़ा कहा जाता है। वही बासी भोजन प्रसाद के रूप में खाया जाता है। यही नैवेद्य के रूप में समर्पित सभी भक्तों के बीच प्रसाद के रूप में भी बांटा जाता है। अनेक धर्म ग्रंथों में शीतला देवी के संदर्भ में वर्णन है कि स्कंद पुराण में sheetla mata के विषय में बताया गया है कि देवी शीतला चेचक जैसे रोग की देवी हैं। ये हाथों में कलश, सूप, झाड़ू और नीम के पत्ते धारण किए होती हैं और गर्दभ की सवारी किए हुए या अभय मुद्रा में विराजमान हैं। sheetla mata के संग ज्वरासुर, ज्वर का दैत्य, हैजे की देवी, चौंसठ रोग, घेटुकर्ण त्वचा रोग के देवता और रक्तवती देवी विराजमान होती हैं। इनके कलश में दाल के दानों के रूप में विषाणु या शीतल, स्वास्थ्यवर्धक एवं रोगाणुनाशक जल होता है। स्कंद पुराण में इनकी रचना स्त्रोत को शीतलाष्टमी के नाम से व्यक्त किया गया है। ऐसी भी मान्यता है कि शीतला अष्टमी स्त्रोत की रचना स्वयं भगवान शिव जी ने लोक कल्याण के लिए की थी। इस पूजन में शुद्धता का पूर्ण ध्यान रखा जाता है। इस विशिष्ट उपासना में शीतला अष्टमी के एक दिन पहले देवी को भोग लगाने के लिए खाना बनाया जाता है और दूसरे दिन यही बासी खाना भोग में अर्पित किया जाता है। अलग-अलग मान्यताओं के अनुसार सप्तमी या अष्टमी के दिन बासी वस्तुओं का नैवेद्य sheetla mata को अर्पित किया जाता है। इस दिन व्रत उपवास किया जाता है। माता की कथा का श्रवण भी किया जाता है। कथा समाप्त होने पर माँ की पूजा अर्चना होती है और शीतलाष्टक को भी पढ़ा जाता है। शीतलाष्टक शीतला देवी की महिमा को दर्शाता है। साथ ही साथ शीतला माता की वंदना उपरांत उनके मंत्रों का भी उच्चारण किया जाता है। पूजा को विधि विधान के साथ पूर्ण करने पर सभी भक्तों के बीच माँ का प्रसाद बांटा जाता है।
और इस दिन के बाद से बासी भोजन खाना बंद कर दिया जाता है। इस व्रत को करने से देवी प्रसन्न होती हैं और व्रती के कुल में समस्त शीतला जनित दोष दूर हो जाते हैं। दाह ज्वर, पीत ज्वर, चेचक, दुर्गंध युक्त फोड़े, नेत्र विकार आदि रोग दूर होते हैं। शीतला माता की पूजा के दिन घर में चूल्हा नहीं जलाया जाता। चैत, बैसाख, जेठ और आषाढ़ के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को शीतला देवी की पूजा अर्चना के लिए समर्पित होता है, इसलिए यह दिन शीतला अष्टमी के नाम से विख्यात है। आज के समय में शीतला माता की पूजा स्वच्छता की प्रेरणा देने का के कारण महत्वपूर्ण व्रत है। माता शीतला की पूजा से पर्यावरण को स्वच्छ व सुरक्षित रखने की प्रेरणा प्राप्त होती है। ऋतु परिवर्तन होने के संकेत मौसम में कई तरह के बदलाव भी लाते हैं और इन बदलावों से बचने के लिए साफ सफाई का पूरा ध्यान रखना होता है। शीतला माता स्वच्छता की अधिष्ठात्री देवी हैं और इसी संदर्भ में शीतला माता की पूजा से हमें स्वच्छता की प्रेरणा भी मिलती है। चेचक रोग जैसे अनेक संक्रमण रोगों का यही मुख्य समय होता है, अतः शीतला माता की पूजा का विधान पूर्णतः महत्वपूर्ण और सामयिक है। तो फ्रेंड्स, आशा है कि वीडियो आपको पसंद आई हो होगी। अगर पसंद आई हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर अगर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। Thank you.